स्टूडेंट है आप सब इस्टूडेंट के मन में यही प्रश्ण जो है सबसे जादा अभी इस वक्त उत्रा होगा कि 36 गड़ में आखिर कब होगा 12,489 सिख्षक भर्दी पेपर कब होगा यही प्रश्ण जो है आप इसे हरे की स्टूडेंट सोच रहे हैं और सबसे माया हाथ तो पूर्ण इंपॉर्टन बात यह भी है कि 36 गड़ में जो है सीजी टेटा यह दि आपका जो है क्वालिफाइक हुआ है तो इस सेटिफिकेट जो है कब से जारी होगा क्योंकि इस सेटिफिकेट कभी इंतिजारी स्टूडेंट करने हैं क्योंकि 75,000 स्ट इस सेटिफिकेट कभ जारी होगा वो भी चुझे मैं आपको बताऊंगा साथ ही आपको बताऊंगा कि 36 गड़ में जो है सिक्षा के 12,004,89 पदों के लिए आपको अवेदन कभ करना है और आप लोगों के लिए एक्जाम के तैयरी करने के लिए कितना समय है इस तरीके से आ आप इन सभी बुक्स को पढ़कर एक्जाम की तैयारी बहतर तरीके से कर पाएंगे और आपका सेलेक्षिन जो है डेफिनेटली हो पाएगा तो 36 गड़ में सिक्षक के 12,004,89 पदों के लिए भरती विग्यापन जारी हो चुका है अब मैं आपको इस वीडियो में आगे भ बताता हूं ताकी आपको complete जैनकारी मिल सेके तो सबसे पहले मैं आपको इस उर्टिफिकेत के बारे में बताना चाहता हूं कि सीजी टेम के इस इस साथा करके कब से आएगा तो आप लोगों को मैं बताना चाहता रही हो और असीफिकेति Spirit आपके जारी ह выгляд 근데 झहारी 22 के इस certificate अगले सब्ता जारिक होंगे व्यापम से इसकी तैयारी जो है किये जा रही है टेटी टेट एक्दाम जो सितंबर में हुई थी 18 सितंबर को पिछले महिने इसके नतिजे आनि 21 अक्टूबर को जारिक हुए थे प्रैमरी वा मीडिल क्लास के लिए टेट में जो है टीचर एलिजिबिटी टेस्ट के लिए कुल 80,000 जो है सफल हुए है अब सरो ने बताये कि टेट से जो सर्टिफिकेट जारी किया जाएंगे वह आज जीवान मान्य होगा यानि कि पहले जो सीजी टेट एक्जाम जब आपका क्वालिफाई होता था उसमें वैलिडिटी के वज साथ साल तक साथ वर्सु कर रहता था साथ साल के बाद आपको फिर से टेट एक्जाम दिलाना पड़ता था लेकिन इसकी मान्याता आज इवान होगा इसका उलेख सर्टिफिकेट पर भी किया जाएगा यानि कि जो आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा इसमें भी मेंसन किया जाएगा कि आज जीवान आपका होगा पहले ट्रीट की वेज़ देज़ साथ साल गे थी जैसे मैंने आपको बताया पिछली बार ट्रेट की ने नियम लागू हो चुका है गवरत लबही की ट्रेट 222 के लिए करीब 7,808,000 आवेदन मिले थे पहली से पांचवी की परिक्षा के लिए 4,16,923 में द्वारों ने आवेदन किया था मिडिल प्लास की ट्रेट के लिए 3,4,038 आप परिशार्ट के लिए फार्म भरत था परिक्षा में करिश्टी सिज़ी परिक्षार की अनुपस्थित हुए थे याने दो लाकिकत की सजारी स्टुडेंट एक्जाम देने ही नहीं पहुंच रहे थे तो अगले सब्स आपका जो है इस सर्टिफिकेट जो है आपका जारी होने वाला है अब मैं आपको बताता हू लेबस के बारे में complete ताकि आप जो है अग्जाम को qualify आप जो है कर सके तो आपको यह भी बताना चाहता हूं कि यदि इस बार आपका च्छी टेग्जाम आपका qualify नहीं हुआ कि जितने भी student ने exam दिया थो उनमें से हर एक student का तो यही सपना था कि मेरा cg test exam जो है qualified हो लेकिन नहीं हो पाया कोई बात नहीं आप लोगों के पास एक और options है वहाँ के जो है के लिए यदि आप शिक्षक बंग जाते हैं तो आप अपने सभी सपनों को पूरा करताएंगे तो सपनों को पूरा करने के लिए आपको आगे बढ़ना है और मेहनद करना है क्योंकि आप लोगों के लिए काफिज जाद है important जो है भरती निकला और अगले साल 2000 के इसमें चुना होने वाला इसी वज़यर से आप लोगों के लिए नहीं भरती नहीं विकेंसिज जो है निकल गए आया अगर विकेंसिज आपका चुनाव नहीं होता तो यह विकेंसिज जो इस वक्ता आप लोगों को देखने को मिल रहा है, ये वेकेंसिस आप लोगों को देखने को नहीं मिलता, तो जितना ज़्यादा हो सके आपको इसका फायदा उठाना है, आप लोगों को, जिससे आप 36 गड़ में सिक्षक बन सके, तो टीचर भर्ती परिक्षा एक्जाम के तीस परशन जो है पुछे जाते हैं, इसके साथ ही हिंदी से भी परशन पुछे जाएंगे, इसके साथ ही हिंदी से भी 20 संको के परशन पुछे जाएंगे, तो हिंदी की थैयरी करने के लिए आपको जाए, दिली आईस एक एड़िमी का बुक लेना, तो एदी हम दिली नौलेज आपको बहुंत अचहीं मिलेगा और आपको संपूर्ण व्यक्रान्ड की तैरी आपका हो जाएगा इसके इसमास है बताना शाहत हूं इंगलीज के बारे में ने से नाउन्ट प्रणफ्ड साफोन्ट होता है, ग्रामर में आपका इंग्लिश क्रामर्स की तैयरी कर सकते हैं, यह इस संसेल इंग्लिश असमी स्वी दीशा पब्दीकेशन की बुक वान आप दी मोश्र सबसे बेश्ट और पॉपलर बेश्ट बुक होता है, इसके साथ जो है 36 गड़ में करेंट अफर्स के बात करें तो सीजी करेंट अफर्स क अफर्स की तैयरी कि हो पाएगा और आपको अवेदन कप करना है और अवेदन करने के लास्ट डेट क्या हैं, तो इसी तरह से मेरे चैनल पर आपते भी लोगों को नहीं नहीं गवर्मेंट जब विकेंस्ट से रिलेटेड विश्ट विकेंस्ट से रिलेटेड़ विश्ट मिलते रहेंगे, प्लीज अगर आपका कोई भी डाउट से है तो अपने डाउट जो है अवस्टे के क्लियर किया कीजिए, ताकि आप सथी के डाउट से और आप सथी के कमेंट का मैं रिप्लाइग कर सकूं, और इसके साथ ही आने वाले समय में आप से शट्रिस गड़ में स जो है आने वाला है, चून का पोस्ट जो है काफी जादा इंपोर्टन्ट होता है, चून का भी रिजार्ट आपको जो है आने वाला है, तो बस आप लोगों को थोड़ा से इंतिजार करना है, एक ते बाद एक काम लोगों के लिए नेनी भरती, नेनी वेकेंसिस जो है जार परना है तो प्रेस्ट चैनल को सब इस्क्राइब कर लिजिए साथ में बिल नोटिफिकेशन को भ्याउन करते रख लिजिए और आपका अगले वीडियो में अपना ख्याल रखे और जिन्दगी में आपको जो अवस्था मिलेगा अगर आप मेहनत करेंगे तो आपको जहने कोफिक में धन्यवाद अपना ख्याल रखे और प्रेपरेशन कीजिए जब आपको से प्रेपरेशन करेंगे तो आपकी जिन्दगी ज़रूर बद लेगा